हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर शिप कुमार स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी बजाएं आज का टॉपिक अप्स्ट्राइब करते हैं तो जैसे आपको पता दरता है वो प्रेगनेंट है तो आप डर जाते हैं क्योंकि आपको बच्चे के बारे में सोचना होता है तो उसमें कई बार हमें ढर लगता हमें पता ही नहीं होता उसमें क्या जीजनती है तो इसी पर थोड़ा सा बात करेंगे нос can", एंडिकेशन सेफ फिन प्रेगनेंट सब्सक्राइब करते हैं मेले इस ताइम तो बिलकुली आवट करें कि इस टाइम बच्चे के ओरगम सव अगरा फार्म हो रहे होते हैं तो बच्चा अगर उसरे मैडसन देए तो बच्चे के जी आएटी कंडिशन की गेस्ट इंटर स्टैनर ट्रैक्टी कंडिशन की जैसे अगर नौजय वमेटिंग हो रहा है तो आप इसमें पाइरेडॉक्सिन दे सकते हैं विद और विदाउट मतलब यह खाली भी यह भी दे सकते हैं आज के साथ में दे सकते हैं डॉक्सिलावीं मैकलीजीन और डाइफिनाइल है ठीक है यह जो भी आप एमरजनसी में देखेंगे तो यह थर्ड ट्रैमेस्टर में ही सेफ हैं तो यह तभी देज़ें अब थर्ड ट यह बहुत ज्यादा यूज होती है वामटिंग में ठीक है तो अब कॉंस्टिपेशन कॉंस्टिपेशन में आप माइल्ड पर्गेटिव भी कहते हैं इसे अवाइट स्रॉंग पर्गेटिव विल्कुल भी ना दे क्योंकि यह अबार्शन या प्रेमिट्र लेवर कॉस कर सक कि इसमें आप मिल्क आप मैगनेशें यूज कर सकते हैं अवाइट अटी कॉलिनर्जिक को बिल्कुलिय को शिकॉलिक क्या होता है तो स्क्रेशन को सिखाया नहीं या सिंपल वे में ऐसे याद धयार सकते हैं दोब ड़ी के सेलाइव से अब गयरा हो गया आपके बॉडि में जहां भी फ्लूट्स वगएरा होते हैं उनको थोड़ा बग सुखा देता है तो उसी का एंटिकॉलिनर्जिक कहते हैं प्रेप्टिकल्स है तो उसमें सुक्राल फेट एस्टू ब्लॉकर्स और विस्मत सब्सिट्रेट यूज कर सकते हैं है कि एस्टू ब्लॉकर यह कुछ नहीं है यह आपका एंटिडी वगएरा है अब यह हीमोपाइटिक मतलब ब्लड फॉर्मेशन वली तो यह आयरन और फॉलिक एसट आप इसमें यूज कर सकते हैं अनल्जेसिक्स में अनल्जेसिक्स अवाइडी करें बट आपको फिर भी अगर दर्द वगएरा होता है कहीं तो ऐसे टामिन हो है जिससे आप पैरसेट अमोल भी कहते हैं तीसे हम शौट फॉर्म में कहते हैं यह उसकर सकते हैं इंफंशन में ने मैं हमार पास्ट आर ग्रॉम है अधिक लुड़े जैदलन है जिसमें से फ 내स कंडीशन आते हैं अर ना आप से सीरेस पंडीशन होगा हलका फुलक है तो आप पैनिसलेंस काम चला सकते हैं ठीक है अब जैसे मैंने इसको अलग और क्लासिफिकर ही किया है यूटियाई में यसे यूटियाइट इंफेक्शन हो गया है तो इसमें अमॉक्सिसलीन यूज कर सकते हैं और सेफालैक्सियम सेफ़ भ्रॉक्स और सैकुरोकसें यूज कर सकते हैं एंफेसरें आपस़ें पैनिसलेंशन ग्रॉप की जोगे और सेफेठ म СПर हुगे और नाइक्स सिफर द्रॉक्सियूं अच्छेशन प्र आता हैं अर्स कई लोगोग को जैशन ओते हुगा बीटालेक्टांफ एंच्रज appelle गी ह तो उसके हेसाब से कर दियाए मैं यह भी यह पैनिसलिण यह अमिनो ग्लाइकोसाइटिस में जेंटाम आइसे और टॉबराम आइसे तब यूज करना तो जितने पीछे ग्रूप बतायते हो बीटा लेक्टाम सेंटिवाटिक्स के अंदर ही आते है अब यह मलेरिया में मलेरिया का अक्साइग रहता है उसमें क्या दे दातर की लोग को टाउट रहता है कि यह क्या करेंगी तो मलेरिया में तो ख्लोरोकेन दे सकते है और गोणील दे सकते हैं पाइरीमिता में फॉल्लीक इसट के साथ आप सोच रहोंगे इस ताइम पर फ्रेग्रेंसी होती है तो लेडीज में ऐसा देखा जाता है कि उनको अधी वजी चीजे खाने का बन करते हैं तो कई चॉक अगरा हाते हैं तो इससे प्रेट में कीडिया हो सकते हो तो इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा आप इसको ध् इंफेक्शिंज में नानार से थी कई भी ड्रग सेफ नहीं है अचाइविभी लेकिन कि भी हम इसमें जैदो कृष्टी और मेरापन पमें यह देते हैं यह इसलिए देते हैं ताकिव ट्रांस्मिशन ना हो यह वर्टिकल ट्रांसमिशन क्या होता है मदर टू अधने जो ची इसमें सिर्फ INS और थांबिटॉल ही यूज़ करें लेकिन अगर फिर भी अगर सीवियर केस है तो आप तीकस्री ड्रग प्रफामपेसी और पारेजनमाइड इनमें से कोई एक यूज़ कर सकते हैं और अब अंदोकरेन डिसॉर्टर्स में इन्डोकरेन डिसॉर्टर्स में सिपसे फेला diabetes mellitus डियावर्टीज में आप ऐन्सुलिन यूज़ करें और बागी कोई ड्रग उसमें और यूज़ ना करें इसे metformin वगारा, aglimyparide वगारा जो होती है ठीक है, ओरोड्रक्स ना ही यूज़ करें चले नियूज़ करें हैपोथारोडिजम हैपोथारोडिजम है तो आप थैरोक्षिन जो नॉमल चलती है तो आप थैरोक्षिन दे सकते हैं थैरोटॉक्सिकोसिस काइपोथारोडिजम यहीप प्रोपाहइल भूट है मितलब भी जब बच्चा होगा उसमें बहुत सीवेयर, वह भेहानक ऐप्ट्ट कऊज़ कर दें बच्चा मर सकता है तो काटिकोसिरओड ना ही यूज़ खुरें थीक है आप cardiovascular drug disorders में जिससे अगर hypertension है तो alpha methyl dopa यूज़ कर सकते हैं और hydralyzen यह एमरेजनसी में यूज़ कर सकते हैं थीक है बीटा ब्लॉकर में आप labetalol यूज़ कर सकते हैं इसी को आप IV भी दे सकते हैं इंट्रावेनस ठीक है और ateneurol यूज़ कर सकते हैं और thromboembolic disease में आप low molecular भी heparin यूज़ कर सकते हैं LMW short form में कहते हैं इसे इसे इनक्सा प्रिंट भी कहते हैं थ्रॉम्पोइंबॉलिक क्या होता है जिसे blood है blood में कहीं clot जम किया और clot कहीं और जाकर के जम मतलब ब्लॉक इस पॉस्ट कर रहा है तो उसे थ्रॉम्पोइंबॉलिक है थैंक्यू अगर वीडियो अच्छा लगा तो मैं क्या करूं तुम करो जो करना है लाइक शियर कमेंट